करें कि साथि governor नमस्कार आजके हमारे इस वीडियो की विशे वस्तू यह प्रतियुक्था परिख्शा ओहतू गड़ित गड़ित विशे के अंतरगत हम आज बात करने जा रहें असांत आवर्ती कि एवं मिश्रत सांत आवर्ती दसंख्या साथियों इन संख्याओं के अंतरगत हम आज बात करेंगे असांत आवर्ती दसंख्या क्या है और दूतरी बाद असांत आवर्ती दसंख्या की पहिचान क्या है तो आए साथियों इन पर हम बात कर लें देखें असांत आवर्ती दस संख्या या परिमे संख्या जिसे दसमलों में बदनने के लिए जब अंस में हरका भाग दिये जाता है आप अंस में हम हरका आपको पता है कि कि जब्हिता हैं अन्वरत रूप से चलते रहती है बहुते बहुत या दो चार अंक का एक समुह उसकी पुन्रवक्ति या बारवा उसके आवरत्ति होते चले याती है और सेश फल में तुम्हें जो है वो नहीं आता है कोई ना कोई अंक आते रहता है तो ऐसी संख्या को हम असांत आवाती दसवलों संख्या कहते हैं साथियो इसको और उधान स आवरती दसवलों संख्या के उधान है देख लीजिए अब मैं बात करता हूं यहां फार एक पटे तीन को हम दसवलों में बदलने के प्रयास करेंगे तो या थात एक में हम तीन का भाग देंगे क्योंकि अंसमें हर का भाग दिये जाता है भाग नहीं जाएगा सुने के ब बच जाएगा एक फिर हमें असुन उतारेंगे इंदर का नौ फिर बच जाएगा एक तो साथियों आप यहां को देख रहे हैं कि सेज फल में लगाता एक आ रहा है और भागव में तीन की लगाता उन्दा वक्ति हो रहे हैं इसको जब हमको लिखना होता है भाग फल तो इसको पढ़ते हैं और इसका आशाईय है कि तीन की पुर्णावती बार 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 हो रहे हैं एक उधानी यह हुआ साथ की दूसरा उधानां देखते हैं बाइस बटे साथ का तो बाइस बटे साथ में हम 22 में साथ का भाग देते हैं सात्त्री 21 घटाएंगे बच गया एक आप उतारेंगे सिंदी 27 एकम साथ से देखिए घटाएंगे बजगया तीन धर्ल्ट रग चुका है अब सुन उतारेंगे रहा साथ त्री के साचो पो 28 फिन दो उतारेंगे सुन साथ दोरी चाओदा फिर बजगया छह सुन उतारेंगे ऐघंगे शाती अठीच्छापन फिर बज़ चार कि प्रिशुन उतारेंगे साथ पना पैंटिस तर फिर बज़ जाएंगे सासा तया उनन्चास फिर बज़ घ्या एक फिर यहाँ सुन उतारेंगे फिर साते कम तो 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 नी चौदा फिर बज़िया च्छाएं फिर सुन उतारेंगे फिर साथी आठी छपपन फिर बज़िया चार फिर उतारेंगे तो कि यहां पर एक चार दो आठ पां चार की पुर वक्ति हो रहे हैं चार दो आठ पांसांत अर इस आरहा है अधा यहां पर इस अंग समों कि निए तो यह पूरा अंग समों तो साथियो इसको जब भागफान पर बावर क्या लिखेंगे तीन यह चार दो आट पांच साथ के उपर हम बार या आवर्थ लगा देंगे पूरे के उपर इसका है होगा कि एक चार 2 आख पां साद की कुर्द रर्ति बाराकन हो रही है साथ यह थे आपसांत आवर्थी संख्या के उध्हारन अब हम बात करते हैं मिश्रित 90 आवर्थी कि ऍथा डी थे किया है है उसके अंस में हरका भाग दी लिएता है तो तो दसमलों के बाद कम से कम एक अंक ऐसा होता है जिसके पुर्णडरवक्ती नहीं हो लही है और उसके बाद के अंकों की पूर्णरवक्तीई होती हो तो मिश्रिट सांथ आवाती कहा जाता है साथियों कहने का साहिया है जब ऐसी कोई परिमे संख्या जिस में बदलते हैं तो भाग करें जाफ्रारंब होती था तो दसंद के है कि हमारे पास में परिमे संगय चार बटे पंद्रह आप देखे इसको बतनने के प्रयास करते हैं चार में भाग देंगे 15 का भाग जाए गर नहीं जाए इसलिके साहिक पहर सुने अब भाग देंगे सात्य यह तो फंद्रह दूनी तीस दूबा जाएगा रटाएंगे बज्चाएंगे दस अब यहां रट्चूक शुन उतारएंगे अब 15 करें ज्खता हुआगे 15-6 90 फिर बज्चाएंगे 10 फिर हमें 15 छाकथ करें पहर72 धाय कि obtained 16 यंद च्के तो असःसे के बाद हो रही है जबकि यहां पर आथ ने भाग पुर्चब थृत-त्यूस Amala के तुरून घृत है एब हम क्या है इस बारें बात कर लेते हैं है सांधियो है का में संख्यां में या भेने फिक अमेern अमेंद ये है कि हम इस बात की पहिचान कन कौन सी संख्या असांत आवर्ती दसमनों संख्या है और को से संख्या इसके बारे में हमको पहचानना आना चाहिए इसके पहचान क्या है इस बारे हम बात करने है सामें यदि किसी भीन या परिमे संख्या के हर के अभाज UKरन्खंड के जाएं धन्य कोई भी भीन है या परिमे संख्या है उसके हर के अभाज गुराज ठंथ करने पर गुराणखंडों में यदि व और फाज दोनों हो तो ऐसी संख्या होती है इसांत दस्थाम्लों संख्या जबकि दो मे हम या पाँच हो और दोनों के अलावा और तीसरा जो अबहाद गुराणखंड ती ये अगर ये भी अगर मालो समलित हो तो ऐसी परिमेश संख्या को हम असांत आवाति दसानों संख्या की लोग में जानते हैं इसको उधान समझ लेते हैं पहले देखिए यहां पर एक बटे दो तीन बटे चार या साथ बटे पचास है यह सान दो संख्या के उधान है आप देखेंगे कि हम जो हमने क्या कहा था कि ऐसी परिमेश संख्या या दत्वन संख्या और दिन संख्या यदि उसके हर के हम बटे तका दो दो है इसका चार है तो चार करेंगे चार करने दोनी साथ इसका वह निकल रहा है a और अब पचास के बात करेंगे इसका हर फचास ए Simmons निका लेंगे तो आदिधि देखो यहां. तो प्रफ का देंगे तो पांच तो इस तरह आप यहां देख रहे हैं कि 5 फ Soon और पांच यह prac 10 का सकते हैं. के हरों के जो अबाद गुर्णन कंड़ा है के वल दो है या दो और पांच है तो ऐसी कटी संज जब आती है तो ऐसी दसम्रों संख्या हो तो ऐसी परिमेश्चा कैसा दसम्रों संख्या के अंतरकत आती है साथ यह वहीं पर एक पर यहाँ पर एक रटे चाहले दो पर्टे नौ और दो वर्टे तीन यह असांथ आवार्ची संख्या के उताणा है क्योंकि हिंके हरों का तो यहां पर दो के अलावा दो और पांच है मालो तो ठीक है वो तो सांथ आवर संक्या होगी परंतु दो और पांच के अलावा कोई अन्या है अगर साथ में आते हैं तो ऐसी जो परिमेर संक्या है वह असांथ आवर संक्या के अंतर करता इसी पकार हम नौ ले ले तो नौ के निकालेंगे तो नौ में तीन का तीतर का यहां पर यह भी क्या है असांथ आवर ते तीन का अवाज गुड़नखंड निकालते हैं तो अभाज गुड़नखंड यहीं दो हो और पांच हो यहीं दो किंतू मांनों दो के साथ में 3 हो 20 हो अगर ये निकलते हैं तो आंत आवाति लुए होती है या पांच के साथ में मदद साथ है ग्यारा है अब अब आज गुड़न खंड निकलते हैं तो ऐसी परिमेश्च संक्या भी आवर्ण संग्या होती है या दो भी हो पांच भी हो इसके अलावा कोई एक अन्य तीन हो या साथ हो तब ऐसे उनके अगर आवाज गुड़न और साथ दस्थरों संक्याओं की पहिचान के बारे में मन्याद जान करें दी कि असथियो मुझे आसा है कि आपको यह वीडियो ग्यान दगा होगा यदि आपको यह वीडियो उप्योगी लगा हो तो आप मेरे यूटूब